इतने सारे 80 करोड से भी जादा यहाँ पे हिंदू रहते हैं, वो तो सड़कों पे नहीं उत्रे हैं। भला बोलते हैं कि हमें उस टाइम कितना बुरा लगता होगा और हिंदूस्तानी भाव ने ये भी बोला कि 100 करोड की जनता तो कभी भार आके सड़कों पत्थर नहीं फेके किसी के ऊपर। जनी साब वो रोएं किस तरह से लोगों को वरगलाना शुरू किया और सारे की सारे जितने भी दार्मिक लीडर हैं उन्होंने आम इनसान को आम मुसल्मान को वरगलाया। आप इसके पीछे की सारी देखे कि अगर वाकई में आपकी ये मानना होता कि मुहमद सल्लाव वैसलम का अपमान हुआ हैं तो आप जैशे मुहमद के लिए इस तरह के आप धरने रगातें इस तरह की फत्वे बाजी करतें या इस तरह की मार्श निकालते तो मुझे नि oppression के पूरी दुनिया में इस ताना का अगर वहाइस की तरफ से अगर मैं दिखती के पाकिस्तान में क्या हो रहा है अफगानसतान में क्या हो रहा है जैशे मुहमद के खिलाफों कोई इस तरह किया निराला था माहरानाप के ओड़े से पढ़ गया हवा का पाला था लेकर सवार उड़ जाता था राना की पुतलि फिरी नहीं तब तक चेतक मुड़ जाता था अम नंतर ये पड़ा है अमने तो सिवा जी भी पढ़ाए गए आप प्रिधुराद चौहन भी पढ़ाए गए हैं जितने बच्चे यहां बैठे हैं इंकूड और जितने वैस्ट लोग बैठे हैं राट कुमाजी हम सब में पढ़ाए और अंग्जेब का बाप कौन सबको पता है ना शाजहां जाजां का बाप कौन यहांगिर यह पेज़न कर दिसके ज ब्रसका अधिक निपशमा नूपूर शर्माने भैगंबर मौमद साब के बारे में जो बोला उस का सम्रतर नहीं करता हूं मगर टेन का रियक्शन हमारे शिवलिंक के बारे को जैप बोला गये इसका मजा कबाया गया महादेओ के बारे में उनका मजा उड़ाया गया, तब किसी ने कुछ बोला नहीं, मैं ये 70 बाज लोगों से बात नहीं कर लाएं, मैं समझदार जो है न मुस्लिम, उनसे उनसे, उनको कुछ पता ना चाहिए, तब किसी ने कुछ क्यों नहीं बोला, झाल